सो हे गाइस, आज हम देखने वाले हैं Class 9 के हिंदी के Chapter 2 जो कि है lhasa ki aur. यहाँ पे जो इसके राइटर, इनका नाम है राहुल सांकृत्यायन। इससे पहले इनका नाम था केदार पांडे, लेकिन जैसे ही ये श्रीलंका जाकर के बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं उसके बाद इनका नाम बदल करके राहुल सांकृत्यायन हो जाता है। आप कह सकते हो कि बदल दिया जाता है या फिर ये बदल लेते हैं। इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं जो हमें ऊपर बताया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि 1929 और 30 के बीच में राहुल जी पहली बार जो है तिब्बत गए थे, वो भी नेपाल के रास्ते। और एक चीज़ ध्यान देना कि ये जो पूरा कहानी है lhasa ki aur, इसके अंदर राहुल जी जब पहली बार तिब्बत गए थे तब उनके साथ क्या-क्या हुआ, उन्होंने क्या-क्या देखा, क्या महसूस किया, कैसे-कैसे परेशानियाँ आईं, इन सब चीज़ों के बारे में उन्होंने पूरा लिखा है। तो हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और क्लियर कर दूँ कि ये पहली बार इन्होंने जब यात्रा किया उसके बाद भी दूसरी बार भी इन्होंने तिब्बत की यात्रा की हुई है, लेकिन इस कहानी के अंदर इन्होंने पहले यात्रा के बारे में लिखा है। यहाँ पे राहुल जी बताते हैं कि उस बीच, मतलब जिस वक्त ये यात्रा कर रहे थे उस वक्त जो है भारतीयों को तिब्बत यात्रा की अनुमति नहीं थी। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि उस समय अंग्रेजों का शासन था 1929 और 30 के बीच में भी, तो अंग्रेज जो है किसी वजह से तिब्बत जाने से मतलब मना कर दिए थे, भारतीयों को वहाँ पर रोक लगा दिए थे। तो इस वजह से जो है राहुल जी जो थे वह भिखमंगा मीन्स जो भिखारी है उसका वेशभूषा करके जो है तिब्बत गए थे। तो उसी के बारे में यहाँ पर जो है इस पूरे चैप्टर में उन्होंने बताया है। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये इंपॉर्टेंट बात बता दूं। देखो, इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है और वह कन्फ्यूज़न आपको ना हो इसलिए ध्यान देना आप। जो राइटर हैं ये दो या लगभग उससे अधिक बार तिब्बत जा चुके हैं, लेकिन यहाँ पर इस कहानी के अंदर जो है वो अपने पहले एक्सपीरियंस को लिख रहे हैं। मतलब जब वो पहली बार तिब्बत गए थे और उस वक्त में भारतवासियों को तिब्बत जाने से मनाई थी, तब वो किस तरीके से तिब्बत गए, ठीक है, तिब्बत के रास्तों में उन्होंने क्या-क्या चीज़ देखा, वहाँ के लोग उन्हें कैसे लगे, उनके बारे में उन्होंने जो है यहाँ पर बताया है। तो ध्यान देना, वो दो या लगभग उससे अधिक बार तिब्बत जा चुके हैं, लेकिन यहाँ पर इस कहानी के अंदर अपने पहले एक्सपीरियंस को वो लिख रहे हैं। तो यहाँ पर ये बताते हैं कि जब वो पहली बार तिब्बत जा रहे थे तो उस समय वह जो है नेपाल से होकर जा रहे थे, मतलब पहले भारत से होकर नेपाल गए, फिर नेपाल से होकर तिब्बत गए। और वह जिस रास्ते से जा रहे थे वह उस समय का मुख्य रास्ता था, क्योंकि फरी कोलिंगपोंग का रास्ता उस समय नहीं खुला था। ये जो फरी कोलिंगपोंग का रास्ता है ना, यह डायरेक्ट भारत से तिब्बत जाता है, लेकिन उस समय यह रास्ता खुला नहीं था। इस वजह से ये पहले जा रहे थे नेपाल, फिर नेपाल से होकर जा रहे थे तिब्बत। तो ये बताते हैं कि उस वक्त में नेपाल और हिंदुस्तान की भी चीज़ें जो थी वह इसी रास्ते से तिब्बत जाया करती थी। तो देखो, अभी जस्ट हमने देखा कि भारतवासियों को तिब्बत जाने से मनाही थी, तो यहाँ पर भारत का सामान तिब्बत कैसे पहुँचा? तो एक चीज़ हो सकता है कि यहाँ पर भारत का सामान पहले नेपाल पहुँचता हो, फिर नेपाल के लोग जो है उसको तिब्बत ले जाते हो। इसी तरह नेपाल के लोग अपने सामान को भी उसी रास्ते से तिब्बत ले जाते होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रास्ता था ना, ये बहुत ही मुख्य रास्ता था, क्योंकि इस रास्ते से जो है व्यापार भी होता था और साथ ही में सैनिक रास्ता भी था, मतलब सैनिक भी आया जाया करते थे। इसी वजह से इस रास्ते में जगह जगह पर जो है फौजी चौकियाँ और किले बने हुए थे।
और एक वक्त था जब उन फौजी चौकियाँ और किले जो थे उनमें चीनी पलटन मतलब चीनी सैनिक जो है रहा करती थी। लेकिन राइटर बताते हैं कि उनके वक्त तक जो है फौजी मकान या फिर कहो जो चौकियाँ थी वह गिर चुकी थी। दुर्ग मतलब जो किला है, जो किला कुछ कुछ रास्ते में था ना, वो सब भी खाली हो गए थे और किले के जो कुछ हिस्से थे उनके अंदर जो है कहीं कहीं जो है किसान अपना बसेरा बना लिए थे, मतलब कि वहाँ पर वो रहने लग गए थे। और इस वजह से जो है कुछ आबादी दिखाई पड़ती है, मतलब देखने में कि लगता कि चलो वहाँ पे कुछ लोग रहते हैं। अब आगे बढ़ते हुए जो है राइटर एक परित्यक्त चीनी किला के पास पहुँचे। परित्यक्त चीनी किला मतलब कि छोड़ा हुआ चीनी किला होता है जहाँ पर कोई लोग ना रहता हो। वहाँ पर जो है वह अपने दोस्त के साथ जो है चाय पीने के लिए ठहरे। देखो जो नेपाल और जो तिब्बत का रास्ता हो गया ये थोड़ा पहाड़ी इलाका है, ठीक है, तो इस वजह से वहाँ पर ठंड ज़्यादा रहती है। इससे लोग जो भी थोड़ा वहाँ पे मतलब जा रहे होते हैं उस रास्ते से तो कुछ गर्म चीज़ें अपने साथ कैरी करके ले जाते हैं। तो ये लोग भी जो है अपने साथ चाय लेके गए थे ताकि वो पी सके उस ठंड से बचने के लिए। अब यहाँ पर देखो जैसे मैंने आपको बताया था कि जो राइटर हैं वह तिब्बत जाकर आ चुके हैं, वो अपने एक्सपीरियंस को इस कहानी में लिख रहे हैं। तो यहाँ पर वह जो है तिब्बत के बारे में कुछ बताते हैं। वह कहते हैं कि तिब्बत में यात्रियों के लिए बहुत सी तकलीफ़ें भी हैं और कुछ आराम की बातें भी हैं। तकलीफ़ें ये हैं कि रास्ता बहुत ख़तरनाक है, ठीक है, जाने के लिए, जैसे ठंड भी बहुत पड़ती है और आगे भी कुछ इन्होंने खतरों के बारे में बताया है, ठीक है। और आराम इसलिए इन्होंने लिखा है क्योंकि वहाँ पर जो है तिब्बत में कोई लोग जाति पाति को नहीं मानता, छुआछूत को नहीं मानता है, मतलब कि वहाँ पर लोगों के बीच में जो है ऊंच नीच का भावना नहीं है। इसके साथ ही वहाँ पर जो औरतें हैं वह पर्दा नहीं करती। पर्दा नहीं करने का मतलब कि जो घूंघट जो हो गया ऐसे लगा के कुछ औरतें जो है पूरा दिन घर में रहती है, उनको लोग बोलते हैं कि तुम बाहर मत जाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, तो वहाँ पर ऐसा नहीं है। वहाँ पर जो औरतें हैं वो भी फ्रीली जीती है, अपना अगर कोई काम करना रहता है बाहर जा कर के भी तो वो अपना काम करती हैं, ठीक है। मतलब कि वहाँ पर कोई भी जैसे ऊंच नीच का भावना या फिर डिस्क्रिमिनेशन जिसको हम लोग कहते हैं वो सब नहीं है। अब राइटर कहते हैं कि वहाँ के लोग जो है वह निम्न स्तर के भिखारी, निम्न स्तर का मतलब कि जो निचले स्तर के भिखारी, सिंपली आप समझो जो भिखारी हो गए उनको जो है अपने घर में घुसने नहीं देते हैं क्योंकि उनको डर रहता है कि कहीं ये चोरी ना कर ले, ठीक है। इसी तरह अगर वो कोई नॉर्मल और सिंपल व्यक्ति वहाँ पर जाता है और तिब्बत में अगर वो किसी को भी न जानता हो तब भी वो किसी के घर में जा सकता है, लोग उसे अंदर आने देंगे। और अगर व्यक्ति जो है वह उन्हें चाय पत्ती मीन्स चाय जो है अगर वो देता है तो वह जो उसको चाय को बना करके ला के जो है उसे दे देंगे। इस तरह अगर कोई भिखारी उन्हें चाय पत्ती देता है तब जो है वह उसको घर के बाहर ही रखेंगे, लेकिन हाँ उसको चाय बनाकर जरूर लाकर दे देंगे। क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको शुरुआत में ही, जो जैसे ये तिब्बत का इलाका हो गया, सब पहाड़ी इलाका है, तो वहाँ पर ठंड ज़्यादा रहती है, इससे लोग भी जो है हेल्पिंग नेचर के हैं वहाँ के, जो कि लोगों की मदद कर देते हैं। अब यहाँ पे कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति मक्खन और सोडा नमक दे देता है तो देखो भिखारी तो मक्खन और सोडा नमक नहीं देगा, तो कोई अच्छा मीन्स नॉर्मल और सिंपल व्यक्ति नहीं देगा। तो अगर कोई नॉर्मल या सिंपल व्यक्ति मक्खन और सोडा नमक दे देता है तब वो जो है जो चाय पत्ती भी अगर उनको देता है तो चाय को वो चोड़ी में, मतलब कि एक खल की तरह बर्तन होता है उसके अंदर जो है कूट करके एक चाय बना करके ला देंगे। उसके बाद जो है उसको एक टोटीदार बर्तन मीन्स खोटी जिसको हम लोग केतली कह सकते हो, छोटा सा केतली की तरह, ठीक है ना, उसके अंदर जो है डाल करके लाएंगे, उसके अंदर मक्खन वक्खन सब डाल देंगे जो भी उस व्यक्ति ने दिया होगा, उसके बाद उसे दे देंगे।
और अगर किसी व्यक्ति को लगता है कि जो उसने मक्खन दिया है वो सारा उसके चाय में नहीं डाला गया है, मीन्स अलग से उन लोगों ने बचा के कहीं रख दिया है, तब वो जो है अपने से भी जा कर के ये चाय जो है बना करके ला सकता है। लोग जो है उसे अंदर आने दे देते हैं, मतलब चाय बना सकता है वो। अब राइटर अपने यात्रा की कहानी को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि वे दोनों जो है चीनी प्रत्यय के किले जहाँ पर वो बैठ गए चाय पी रहे थे उससे जो है आगे निकलने लगते हैं। तभी एक आदमी जो है राहदारी मांगने आ गया। राहदारी मतलब आप समझ सकते हो कि जैसे किसी जगह पर जा रहे हो तो वहाँ पे जाने के लिए जो एंट्री लेटर होता है या फिर बोलो कि प्रवेश पत्र जो होता है वो मांगना, तो इनके पास वो होता है, तो ये जो है दोनों जो है चीट उसे दे देते हैं। और वे जो चीटें थी उसके अंदर मजिस्ट्रेट का साइन था जो कि बहुत ज़रूरी था गांव के पास पुल से नदी को पार करने के लिए। और ये जो चीटें थे ये इनको जो है अपने मंगोल दोस्त के द्वारा मिली थी। और ये मंगोल दोस्त कौन थे? तो ये थे इनके वही दोस्त जो इनके साथ जो है ट्रैवल कर रहे हैं और इनका नाम क्या है? सुमति, ठीक है। तो ये कौन है? ये मंगोल दोस्त कौन थे? ये तो मंगोल भिक्षु थे, ठीक है। तो इसको याद रखना, ये क्वेश्चन में है कि आखिर ये जो सुमति हैं ये कौन है? तो ये जो है मंगोल भिक्षु हैं। अब ये लोग पहुंच गए थे थोंगला के पहले के आखिरी गांव में। थोंगला का मतलब हुआ कि तिब्बत के सीमा के पास का क्षेत्र, मतलब कि ये लोग जो है तिब्बत की सीमा के पास का जो क्षेत्र था उसके पहले जो आखिरी गांव था जिसके बाद जस्ट तिब्बत आ गया था, वहाँ पर ये लोग पहुँच गए थे। अब राइटर और उनके दोस्त जिनका नाम सुमति बताया गया है वो दोनों जो है उस गांव में रुकने का सोचते हैं। सुमति का उस गांव में जान पहचान होने के वजह से जो है वो लोग भिखमंगे रहते हैं, फिर भी उनको एक अच्छी जगह मिल जाती है रहने के लिए। अब यहाँ पर जो राइटर ये अपने दूसरे यात्रा के बारे में बता रहे हैं, मतलब ये पूरा कहानी पहले यात्रा की है बट इसमें ये थोड़ा सा अंश दूसरे यात्रा की बता रहे हैं। ये कह रहे हैं कि पाँच साल बाद वह जब इसी रास्ते से लौटे थे, मतलब वापस जा रहे थे अपने घर, तब उस समय ये भिखमंगे नहीं थे, एक भद्र यात्री, भद्र यात्री मतलब एक अच्छा यात्री बन के थे और एक घोड़े पर सवार थे। फिर भी उनको उस समय जो है एक बहुत ही गरीब मतलब ख़राब झोपड़ी मिली थी रहने के लिए। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि जब ये अच्छे यात्री बन के मतलब दोबारा गए थे इस रास्ते से तो इनको एक ख़राब झोपड़ी क्यों मिला? तो यहाँ पर आपका दो आंसर हो सकता है। पहला ये, मतलब आप दो सिचुएशन लिख सकते हैं इसमें। पहला ये कि पहले यात्रा के वक्त जो है इनके साथ इनके दोस्त सुमति थे जिनका उस गांव में जान पहचान था, तो जान पहचान की वजह से भिखमंगे होते हुए भी इनको एक अच्छा घर मिल गया रहने के लिए, ठीक है। दूसरा केस ये है कि दूसरी वक्त जब ये लौट कर जा रहे थे तो उस समय हो सकता है कि सुमति उनके साथ ना हो और वहाँ पर जान पहचान ना होने की वजह से एक अच्छे व्यक्ति होने के बाद भी जो है इनको जगह ना मिली। या फिर दूसरा केस ये हो सकता है कि सुमति इनके साथ दूसरे जो यात्रा थी उसमें भी होंगे, बट उस समय जो है ये शाम के वक्त में उस गांव में पहुंचे होंगे। और शाम के वक्त में उस गांव में क्या था कि वहाँ के जो लोग थे ना वह छंग जो कि एक नशीला पदार्थ है वह पी करके जो अपना होशो हवास खो देते थे, मतलब कि अपने नहीं होता होश आवाज़ में नहीं रहते थे, जिस वजह से अगर कोई आदमी वहाँ पर आता या फिर चाहे जान पहचान का हो या ना हो वो लोग उस पर ध्यान नहीं देते। इस वजह से जो है लोग को जो है जो शाम के वक्त में या उसके बाद आता है उसको अच्छे घर नहीं मिलते रहने के लिए, चाहे व्यक्ति कैसा भी हो, एक अच्छा व्यक्ति भी क्यों ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये लिख सकते हैं आंसर में।
अब ये जो थे ये सबसे विकट डाडा थोंगला को पार करने वाले थे। डाडा मतलब हो गया कि जो ऊंचे ज़मीन हो गए, जैसे आप पर्वत समझ सकते हो, और थोंगला मतलब कि तिब्बत की सीमा के पास वाला जगह, ठीक है। तो तिब्बत की सीमा के पास वाला जगह जो कि बहुत ऊंचे ऊंचे थे, मतलब जो पर्वत आप समझ सकते हो, उसको ये लोग पार करने वाले थे, जो कि बहुत खतरे से भरा हुआ था। जब ये लोग उस पर चढ़ते हैं तो लगभग ये लोग सोलह सत्रह हज़ार फीट की ऊंचाई पर होते हैं और ये अपने दोनों तरफ देखते हैं तो इनको कोई भी गाँव गिराव नहीं दिखता है। नदी और पहाड़ के मोड़ ये सब होने के वजह से जो है वहाँ पे कोई आदमी भी नहीं दिखता इन लोगों को। राइटर बताते हैं कि ये जगह डाकुओं के लिए जो है बहुत अच्छी है और ये कहते हैं कि तिब्बत के गांव में अगर किसी का खून हो जाए तो उसे तो सज़ा मिल सकता है, लेकिन इस पहाड़ के इलाके में अगर कोई डाकू आकर के इनको मार डालता है तब जो है कोई भी जो पुलिस हो गया फिर खुफिया विभाग भी हो गई, ठीक है, वो भी इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देती है, क्योंकि देखो पहाड़ पे कोई किसी को मार के फेंक भी देता है पहाड़ पे से, तो किसको पता कि वो आदमी का लाश कहाँ मिलने वाला है। इस वजह से पुलिस भी इस पर ध्यान नहीं देती है ज़्यादा। तो ये यहाँ पर बताते हैं कि कभी भी अगर डकैत होती है, मतलब कोई भी डाकू अगर किसी को पकड़ता है तो वो जो है पहले उस आदमी को मार डालता है, उसके बाद देखता है कि उस आदमी के पास पैसे है कि नहीं है। क्योंकि देखो वहाँ पर तिब्बत में जो है हथियार का कानून नहीं था, हथियार का कानून नहीं था मतलब कि वहाँ पर कोई भी रोक नहीं था हथियार रखने पे। वहाँ पे कोई भी आदमी जो है बहुत ईजिली पिस्तौल बंदूक आराम से लेकर घूम सकता था। मानो कि जैसे कोई आदमी डंडे लेकर नहीं घूमता है यहाँ वहाँ, उस तरह कोई भी आदमी जो है आराम से पिस्तौल ये सब लेकर घूम सकता था और वहाँ पे हर एक आदमी के पास आपको ये देखने को मिल जाएगा। इसलिए यहाँ पर ये बताते हैं कि अगर कभी डाकू किसी व्यक्ति को पकड़ भी लेते हैं, ठीक है, और उसे अगर वो लूट भी लेते हैं तब भी वो उसे मार डालते हैं, क्योंकि डाकू को भी खतरा रहता है कि अगर वो व्यक्ति को छोड़ देंगे तो कहीं अगर उसके पास भी हथियार हुआ तो उनकी जान पर आ जाएगी, इसलिए वो जो है लोग को मार डालते हैं। इसके बाद जो है ये बताते हैं राइटर कि ये जब गांव में पहुंचते हैं तो उनको ये मालूम चलता है कि पिछले आ, मतलब साल ही जो है यहाँ पर इस जगह पर किसी का मतलब खून हुआ था। इसी पर राइटर कहते हैं कि हम भिखमंगे थे और जहाँ कहीं वैसी सूरत देखते हैं, मतलब कुछ लोगों को देखते हैं तो वो जो है अपने टोपी को उतार करके जीभ निकाल कर कुची कुची मीन्स दया दया एक पैसा, मतलब नहीं वो भीख मांगने लग जाते हैं, जिससे कि लोगों को शक भी ना हो कि ये भिखमंगे ना हो कि कोई और व्यक्ति हो। और इस वजह से जब वो मतलब पहाड़ पर चढ़ाई कर रहे थे तो उनको ज़्यादा डर भी नहीं था डकैत का, क्योंकि डकैत भी सोचेंगे कि यार इसके पास पैसे नहीं है, इसको क्या ही हम लोग मारे। तो यहाँ पर अब जो है जब ये गाँव में पहुँच जाते हैं, अब ये सोचते हैं कि अगला पड़ाव जो है इनका सोलह सत्रह मील दूर है, और इसलिए अपनी सुमति दोस्त से बोलते हैं कि हम लोग को लंकोर तक जाना है, इसलिए हम लोग दो घोड़े ले लेते हैं, क्योंकि बहुत दूर का रास्ता और चढ़ाई भी बहुत मतलब ख़तरनाक है और थकान भरी है। तो ये लोग सोचते हैं कि सामान हम लोग घोड़े पर रख लेंगे और चल देंगे। तो अगले दिन ऐसा ही करते हैं, घोड़े पर सवार हो जाते हैं और डांडे, डांडे मतलब वही ऊंची चढ़ाई करने से पहले जो है ये चाय पीते हैं और फिर चढ़ाई करना शुरू कर देते हैं। दोपहर के वक्त तक जो है ये डांडे के ऊपर पहुंच जाते हैं। ये जो है समुद्र तल मतलब जो सी लेवल होता है इसे सत्रह अठारह हज़ार फीट की ऊंचाई पर रहते हैं। तो सिंपली समझ जाओ कि पहाड़ की एकदम ऊंचाई पर रहते हैं।
अब राइटर जो है उतने ऊंचे स्थान पे से जो है अपने चारों तरफ देखते हैं तो अपने दक्षिण की तरफ देखते हैं, फिर वहाँ से जो है पूरब की पश्चिम की ओर देखते हैं तो उन्हें जो है हिमालय के हज़ारों श्वेत शिखर, मतलब जो हिमालय पर्वत है उसके जो बहुत सारे जो टॉप होते हैं, मतलब ऊपर का जो शिखर होता है वो सफ़ेद था, मतलब उस पर बर्फ़ गिरे हुए थे, वो उनको दिखाई देते हैं। फिर वो देखते हैं कि भीटे, भीटे मतलब हो गया कि टीले के आकार का ऊंचा स्थान, मतलब ऐसा एक स्थान जो कि बहुत ऊंचा हो, जो कि पर्वत की तरह दिखता हो, मतलब हो नहीं, मतलब उसकी तरह दिखता हो, ठीक है। तो जब वो देखते हैं इन भीटों को तो उन्हें दिखता है कि एकदम नंगे थे, मतलब कि वहाँ पर ना कोई बर्फ़ एकदम जमा था और ना ही वहाँ पर हरियाली थी। उसके बाद अपने उत्तर की तरफ देखते हैं तो उत्तर की तरफ उन्हें जो है कुछ और चोटियाँ, मतलब जो पर्वत की चोटी होती है वो दिखाई पड़ती है, जिनके ऊपर बर्फ़ पड़े हुए थे। फिर वो देखते हैं कि जो सर्वोच्च स्थान रहता है, मीन जो सबसे ऊंचा स्थान होता है, डांडे, डांडे मतलब उन ऊंचाई वाले जगहों का सबसे ऊंचा स्थान, वहाँ पर पर्वत के देवता का स्थान रहता है। जो देवता का स्थान था वो पत्थरों के ढेर, जानवरों के सींगों और रंग बिरंगे कपड़े जो कि झाड़ियों पर लगाए गए थे उससे जो है सजाया गया था। ये कहते हैं कि जब ये चढ़ाई कर रहे होते हैं, मतलब पहाड़ पे चढ़ रहे होते थे, तब जो है बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था, लेकिन जैसे ही उतरने लग जाते हैं तब जो है बहुत आसानी होती है। ये कहते हैं कि इनके साथ कुछ और भी लोग जो है आगे बढ़ रहे थे, लेकिन इनका घोड़ा जो था वो बहुत धीरे चल रहा था, इस वजह से ये सभी से पीछे रह गए। फिर ये कहते हैं कि ये जो है दोन को विस्तो, जो कि एक नायक था और घुड़सवार भी, मतलब घोड़े बैठ के एक जैसे दूसरे जगह पर जाया करता था, उसकी तरह महसूस कर रहे थे, क्योंकि इनके साथ जो भी साथी थे इनके, जैसे इनका दोस्त था और भी कुछ लोग जो इनके साथ आगे बढ़ रहे थे, वो सब ज़्यादा ही आगे जा चुके थे और ये पीछे रह गए थे। आगे बढ़ते हुए इन्हें एक राह दिखती है जहाँ पर दो रास्ते होते हैं, एक दाएँ जाता है और एक बाएँ। ये बाएँ रास्ते को पकड़ कर जो है लगभग एक डेढ़ मील आगे जाते हैं और वहाँ पर कुछ लोगों से पूछते हैं कि आखिर ये जो है लंकोर कैसे पहुँच सकते हैं। तभी वहाँ के लोग बताते हैं कि जिस रास्ते से आए हैं उसी रास्ते में जो दाहिना रास्ता था वो लंकोर जाता है। अब ये वापस मुड़ करके जाते हैं पीछे और दाहिना रास्ता पकड़ के आगे बढ़ते हैं। लगभग चार पाँच बज चुके होते हैं और ये सोचते हैं कि इनको रात हो जाएगी पहुँचते पहुँचते। ये जैसे ही गांव में पहुंचते हैं, मतलब लगभग शाम में ही पहुंच जाते हैं, ज़्यादा रात नहीं होती है, तब देखते हैं कि इनके जो मित्र होते हैं सुमति, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में रहते हैं और बोलते हैं कि देखो मैंने दो टोकरी कंडे, कंडे मतलब हो गया कि जो गोबर, गाय के गोबर से जो बनाया रहता है सुखा करके, जिसको चिपरी भी बोला जाता है, ठीक है, उसको जो है इस्तेमाल किया जाता है जैसे फ्यूल के तौर पर, ठीक है, जलाने के लिए। तो उसको बोलते हैं कि मैंने दो टोकरी फूंक दी है और तीन तीन बार जो है चाय को गर्म किया है। तभी जो है यहाँ पर राइटर जो है एकदम आराम से बोलते हैं नरमी से कि मेरा कोई कसूर नहीं है मित्र, देखो मुझे कैसा घोड़ा मिला है जो कि इतना धीरे चल रहा था कि मैं सबसे पीछे रह गया और मुझे आगे जा कर के दो राह मिले और मैंने गलत राह पकड़ लिया। मुझे तो लग रहा था कि मैं कहीं रात तक ना पहुँचूँ, लेकिन चलो अच्छी है कि मैं जो है जल्दी, मतलब ज़्यादा रात नहीं हुआ, मैं जल्दी शाम के वक्त में ही पहुँच गया। अब इनके जो मित्र रहते हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा तो हो जाते हैं, लेकिन हाँ वो बहुत जल्दी जो है शांत भी हो जाते हैं।
दोनों लंकोर में रुक जाते हैं और यहाँ पर भी जो है इनको रुकने के लिए एक अच्छी जगह मिल जाती है, क्योंकि इस जगह पर भी सुमति के अच्छे जान पहचान थे, मतलब यजमान थे जिनको वो जानते थे। अब रात में इनको जो है चाय सत्तू मिलता है खाने के लिए, फिर जो है इनको गर्मा गर्म थुक्पा, थुक्पा का मतलब हुआ कि सत्तू या चावल के साथ मूली। इसके साथ थुक्पा का एक और मीनिंग है जो कि ये हड्डी या फिर मांस के साथ पतली लेई का बना हुआ खाद्य पदार्थ, मतलब पतली लेई मतलब समझ लो कि जो लगभग जो है सेवई की तरह दिखता हो, ठीक है। तो यहाँ पर इनको थुक्पा मिलता है, मीन्स सत्तू या चावल का आ, साथ जो है मूली। अब ये लोग जो है अगले दिन चलते हैं तिंगरी। तिंगरी जो है एक जगह था जहाँ पर बहुत विशाल मैदान था और आसपास में जो है बहुत बड़े बड़े पर्वत थे, मानो एक ऐसा टापू जिसके आसपास में भी पर्वत ही पर्वत हो। और ये जो तिंगड़ी मैदान है इसमें दूर छोटी सी एक पहाड़ी दिखाई देती है जिसका नाम है तिंगड़ी समाधि गिरी। तो अभी ये लोग जो है तिंगड़ी मैदान में रहते हैं और आगे ये तिंगड़ी गांव की तरफ बढ़ रहे होते हैं। उससे पहले भी जो है आसपास में बहुत सारे गांव रहते हैं और वहाँ के लोग जो है वो सभी सुमति को जान रहे होते हैं। अब राइटर कहते हैं कि कपड़े की पतली पतली चीरी बत्तियों के गंडे ख़त्म नहीं हो सकते थे। गंडे मतलब हो गया कि मंत्र पढ़कर गांठ लगाया गया हुआ, मतलब ये लोग क्या था, ये जो गंडे थे ना यह बोध गया से लाया गया था और ये जो सुमति थे ये बोध गया से गंडे लेकर आए थे और यह चाहते थे अपने यजमान, मतलब जो भी लोग जिनको वो जानते थे, ठीक है, उन लोग को देना चाहते थे। लेकिन बात यहाँ पर था कि सुमति जो है चाहते थे उनसे मिलने जाना, लेकिन जो राइटर हैं वो बोल रहे थे कि अगर ये चले जाएंगे सभी अपने जान पहचान वाले लोगों से मिलने तो इनको बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा, दो तीन सप्ताह लग जाएगा सबसे मिल के आने में, और ये जो है पूरा देर यहाँ पर रुके रह जाएंगे और जो है ल्हासा जल्दी पहुँच नहीं पाएंगे। इसलिए कहते हैं सुमति को कि आप जो है पहले ल्हासा चलिए, वहाँ पर चल करके मैं आपको पैसे दे दूँगा, उसके बाद आप इन लोगों से मिल लीजिएगा। अब सुमति जो है वो बोलते हैं ठीक है, वो स्वीकार लेते हैं। अगले दिन जो है सुबह के वक्त में ये लोग भरिया में जो भार ढोने वाला, जो कि भार को ढोता है, जैसे बैलगाड़ी या फिर किसी और तरीके से भार को एक जगह से ढो करके दूसरे जगह ले जाता हो, उसको ढूंढ रहे थे, लेकिन कोई मिलता नहीं है। तब जो है ये लोग दस ग्यारह बजे मतलब निकल पड़ते हैं। जैसे ही दस ग्यारह बजता है तो उस समय धूप तेज हो जाता है और जैसे ये चलते हैं ना तो जहाँ जहाँ जिस हिस्से में धूप पड़ता है जैसे फेस पर, तो बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। ये लोग बहुत मोटे कपड़े पहने रहते हैं तो इससे अपने मुंह को ढक लेते हैं। अब जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि पहाड़ी इलाके में ठंड बहुत रहती है, तो देखो जिस जिस हिस्से में धूप लगेगा वहाँ पर तो गर्मी लगेगी, लेकिन जहाँ पर धूप नहीं लग रहा है वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड लगेगी। तो वही बोलते हैं कि जैसे ही दो बजता है और आप जो है आगे की तरफ जा रहे होते हो, मतलब सूरज की तरफ, तो सूरज जो है उसका धूप आपके फेस पर पड़ेगा, इस तरह आपको बहुत ज़्यादा फेस पर गर्मी लगेगी। लेकिन जो आपका पीठ का हिस्सा है जहाँ पे धूप नहीं पड़ रहा है वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड, मतलब मानो कि एकदम बर्फ़ जैसा वहाँ पे फील आएगा। तो यही बोलते हैं कि जैसे इस तरह इनको जैसे ही दो बजता है और बहुत ज़्यादा फेस पे गर्मी आ जाती है और पीठ ठंडा होने लग जाता है, तो ये लोग अपने पीठ पर अपना अपना सामान लाद लेते हैं, जिससे कि ठंड जो है पीठ पर कम लगे, हाथ में डंडा लिए आगे बढ़ने लग जाते हैं। अब यहाँ पर राइटर बताते हैं कि सुमति के जो परिचित जो लोग हैं वो टिंगरी में भी है, ठीक है। तो टिंगरी में भी जो है उनके परिचित थे, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है जो सुमति थे वो एक और यजमान मतलब एक और जो उनके परिचित थे उनसे वो मिलना चाहते थे, इसलिए उन्होंने बहाना बनाया और बोला कि आप जो है हमारे साथ सेकर बिहार चलिए, वहाँ पर हमें जो है किसी व्यक्ति से मिलना है, ठीक है। और फिर वो लोग उस रास्ते चलने लग गए। अब यहाँ पे राइटर कहते हैं कि जो तिब्बत की ज़मीन है ना वो छोटे बड़े जागीरदारों में बटी है। जागीरदार मतलब कि जिनको राजा के द्वारा जो है ज़मीन कुछ दिया गया हो, और इन जागीरों में मतलब वो जो ज़मीन वहाँ पर थे बहुत सारे, उसमें जो सबसे बड़ा हिस्सा था वो मठ, जिसमें विहार, विहार मतलब हो गया ऐसा मठ जहाँ पर बौद्ध रहते हो, मतलब आप बोल सकते हो बौद्ध मठ, ठीक है। तो जो बौद्ध मठ था उनके पास था, उनके हाथ में था। अब बोलते हैं जिन जिन लोग के पास उनका जागीर था, जो भी ज़मीन था उन लोग के पास, वहाँ पर वो खुद भी खेती करते थे और वहाँ पर बेगार मजदूरी मिल जाते थे। बेगार मतलब कि बिना पैसे के जो मजदूरी करते, मतलब काम वहाँ पर खेत में कर दिया करते थे। अब बोलते हैं खेती का इंतजाम देखने के लिए वहाँ पर जो भिक्षु जो है भेजे जाते थे, मतलब जैसे नहीं हो बौद्ध में से जो भी भिक्षु हैं उनको भेजा जाता था जगह जगह पर देखने के लिए कि सभी जगह जो है सही से खेती हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर जो जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता था, मतलब मानो ना कि उसका भी जो भिक्षु हुआ करते उनके पास सबसे ज़्यादा ज़मीन है और वहाँ पर जो है वो लोग राजा से कम नहीं है, मतलब कि उनका पकड़ वहाँ पे बहुत अच्छा है। अब जो राइटर थे वह सेकर की खेती, सेकर एक व्यक्ति है जिसके खेती के मुखिया भिक्षु नम से, मतलब जो बौद्ध भिक्षु थे उनसे जो है मिले। वो बहुत ही भद्र पुरुष थे, मतलब सभ्य पुरुष थे। उन्होंने बहुत ही प्रेम से जो है लेखक से बात किया। लेखक सोचते हैं कि उस वक्त वो जो है दूसरे भेष में थे, जैसा हम जानते हैं कि स्टार्टिंग से वो जो है भिखमंगे के भेष में थे, तब भी जो है वो जो भिक्षु थे, जो मुखिया भिक्षु थे, वो बहुत ही अच्छे से इनसे बात किए। ये बोलते हैं कि वहाँ पर एक अच्छा मंदिर था और इनका जहाँ पर आसन लगाया गया, मतलब यहाँ पर जहाँ पर इनको रखा गया, जहाँ पर इनको मतलब रहने की व्यवस्था की गई, वहीं पर जो एक बुद्ध वचन अनुवाद है जिसको बोला गया कंजूर था, जिसमें 103 पोथियाँ रखी हुई थी, हस्त लिखी मीन्स हाथ से लिखी हुई, और हर एक पोथी जो थी वह पंद्रह पंद्रह सेर से कम नहीं थी। पंद्रह पंद्रह सेर मतलब ये वजन बोला जाता है, सेर एक तरह का वजन है, एक सेर मतलब 933 ग्राम, ठीक है। तो पंद्रह सेर है तो लगभग आप चौदह किलोग्राम समझ सकते हो। मतलब एक एक जो पोथी मतलब बुक वहाँ पे रखी थी वो चौदह चौदह किलो की थी। अब यहाँ पर सुमति जो है वो पूछते हैं लेखक से कि मैं यहाँ पर कुछ यजमान मतलब जो भी उनके जान पहचान के लोग हैं उनसे मिलने जाना चाहता हूँ। तब यहाँ पर जो राइटर रहते हैं वही बोलते हैं चलो ठीक है आप जाइए मिलने। अब ये जो है पुस्तक पढ़ने लग जाते हैं, राइटर को भी पुस्तक पसंद आता है तो वो पढ़ना शुरू करते हैं और राइटर सोचते हैं कि लगभग दो तीन दिन तो लग ही जाएगा इनको आने में, मतलब सुमति को। लेकिन सुमति उसी दिन जो है दोपहर के बाद जो है चले आए, मतलब मानो सुबह गए और दोपहर में ही आ गए। अब जो है ये लोग तिंगड़ी जो गांव था उसके लिए निकल पड़े क्योंकि वो ज़्यादा दूर नहीं था। ये लोग जैसा हम जानते हैं कि यहाँ पर मिलना था इनको, आ, सुमति को कुछ अपने जान पहचान वाले लोगों से, इस वजह से वो यहाँ पर आए थे। अब वो लोग तिंगड़ी गांव की तरफ जो है निकल पड़े और फिर जो है वो जो भिक्षु थे उनसे विदाई उन्होंने ले ली। तो यहाँ पर उसके बाद जो है तिंगड़ी गांव के बाद वो लोग जो है अपना जो भी उनका पहुँच था, जो भी यहाँ पे उनका लक्ष्य था, वो वहाँ पर पहुँचे होंगे ल्हासा। तो ये था पूरा इस कहानी के अंदर। आशा करूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, दोस्तों से शेयर कर देना और हाँ कमेंट में बताना कि आपको जो है कैसा लगा ये वीडियो को पूरा देख कर जानकर। तो पूरा इसमें मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में।